Hello friend, welcome to my channel Choti Si Rasoi. आज मैं आपके लिए Healthy recipe लेके आई हूँ जिसे आप नाश्ता में खा सकते हैं, टिफ़िन में बच्चों को दे सकते हैं। बहुत ही जल्दी पाँच मिनट में मात्र बन के रेडी हो जाता है। जैसा कि आप देख रहे हैं कितना सॉफ्ट और जालीदार ये बनता है। Suji का बना हुआ है, बिना तेल का बना हुआ है और इसके साथ खाई जाने वाली चटनी की रेसिपी भी इस वीडियो में है, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी चटनी बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक पैन में एक चम्मच तेल डाल के गरम कर लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच भर के मूंगफली, कच्चा मूंगफली है। मीडियम फ्लेम पे आप इसे भून लें अच्छे से। तो कुछ टाइम के बाद ये भून जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं थोड़े फूटने लगे हैं। इसमें मैं एक चम्मच डाल रही हूँ चना दाल, जो फ्राइड वाले हैं। आपके पास ये नहीं है तो आप कच्चे चने के दाल को डाल के भून लीजिए। इसके बाद इसे भी मैंने थोड़ा मिक्स कर लिया। उसके बाद मैं इसमें चार कलियां लहसुन की डाल रही हूँ और एक हरी मिर्च है जो लाल हो चुकी है, इसे भी हम दस बीस सेकंड के लिए भून लेंगे। और उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक प्याज। तो थोड़े से बड़े साइज़ के प्याज थे ये और इसे मैंने नॉर्मली कट कर लिया है। इसको भी हम एक मिनट के लिए भून लेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं, बहुत ज़्यादा हमें भूनने की ज़रूरत नहीं है, एक मिनट काफ़ी हो जाएगा। इसके बाद इसमें मैं एक टमाटर डाल रही हूँ और इसे जस्ट मैंने मिक्स किया है। और इसके बाद एक छोटा चम्मच नमक जाएगा इसमें और इसे भी मैंने मिक्स कर लिया है। नमक से टमाटर हमारा बहुत जल्दी गलने लगेगा। और इसमें मैं डेढ़ चम्मच डाल रही हूँ Sambhar masala और इसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर आएगा। और इन सबको हम मिक्स कर लेंगे और ढक्कन लगा के हम इसे एक मिनट या दो मिनट के लिए पकने दे देंगे, जिससे टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाए। तो एक दो मिनट हो गया है और इसके बाद आप देख सकते हैं कि टमाटर भी हमारा गल गया। बिल्कुल भी चटनी बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसमें मैं थोड़े से इमली डाल रही हूँ जिसके बीज मैंने निकाल दिए हैं। गैस को मैंने बंद कर दिया है और इसके बाद हम एक प्लेट में निकाल के इसे ठंडा कर लेंगे। Sambhar masala के अलावा आपको कुछ भी नहीं चाहिए रहेगी, उससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। ठंडा होने के बाद मैंने इसे एक मिक्सी जार में डाल दिया है और इसका हम फाइन पेस्ट बना लेंगे, मतलब चटनी बना लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी का यूज़ कीजिएगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं चटनी अच्छे से बन गई है। इसको मैंने एक बाउल में भी निकाल लिया है। अब हम इसका तड़का बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने एक कलछी लिया है जिसमें एक चम्मच मैंने तेल डाल दिया है और इसे मैंने गर्म कर लिया। फ्लेम को लो रखा है मैंने। एक छोटा चम्मच सरसों के दाने डाल दिए हैं, एक लाल मिर्च मैंने डाला है, थोड़े से मैं इसमें कड़ी पत्ता डालूंगी। बस गैस को मैंने बंद कर दिया और ये रेडी हो गया है हमारी चटनी के ऊपर जाने के लिए। तो थोड़ा सा डाल के पहले मैं मिक्स कर लूँगी जिससे सारे फ्लेवर इस चटनी के अंदर चला जाए। उसके बाद थोड़ी सी जो बचेगी वो इसके गार्निशिंग में काम आ जाएगा। ये चटनी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप इसे उत्तपम, Appam या फिर आप किसी भी इडली के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चटनी हमारा रेडी है, बहुत ही जल्दी बन गया है।
इसके बाद चलिए हम अपना बनाते हैं Suji का Appam, जो बहुत ही हेल्दी है। तो एक कप मैंने Suji लिया है, बारीक वाली Suji का मैंने यूज़ किया है और इसको मैंने मिक्सी जार में डाल दिया। और इसमें मैं आधा कप डाल रही हूँ दही, एक खट्टी दही है। अगर कम खट्टी है तो आप थोड़ी सी दही की क्वांटिटी बढ़ा दें। साथ में आधा कप मैंने इसमें पानी डाला है और इसमें हम एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे, क्योंकि हम इसे चटनी के साथ खाएंगे तो आप बहुत ज़्यादा नमक ना डालें। और इसको हम मिक्सी जार में डाल के अच्छे से इसको पीस लेंगे एक से दो मिनट तक। तो एक दो मिनट आप अच्छे से मिक्सी में इसे डालकर पीस लें। देख रहे हैं बिल्कुल कितना अच्छा बैटर बन के रेडी हो गया है। जो मिक्सी जार में थोड़े से लगे हुए रहते हैं तो थोड़ी सी एक दो चम्मच पानी डाल के इसे निकाल लें और इसे थोड़ा सा मिक्स कर लें। देख रहे हैं इस तरीके का बैटर आपको चाहिए रहेगा, पतला बैटर चाहिए रहती है। और इसके बाद हम इसमें एक पाउच डाल देंगे इनो, जो एक छोटा चम्मच होता है। एक कप Suji में एक पाउच इनो जाता है। और इसमें मैं एक चम्मच पानी डाल रही हूँ थोड़ा सा, और इसको हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में Appam बना रहे हैं तो बैटर को आप आधा कर लें, पहले आधा में इनो मिलाएं, उसके बाद आधा में, क्योंकि जब बैटर को हम मिला के ज़्यादा टाइम तक छोड़ते हैं तो इतने अच्छे जाली नहीं निकलेंगे। तो यहाँ पे देख रहे हैं बैटर हमारा रेडी है। अब हम इसे बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने एक तवा को मीडियम गरम कर लिया है। इसमें किसी भी तरीके का तेल या कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस इसे मीडियम गरम कर लें। और इसके बाद हम बैटर को डाल देंगे, क्योंकि बैटर हमारा पतला रहता है तो अपने आप अच्छे से फैल जाता है और एकदम पतला Appam बन के रेडी हो जाता है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं, लेकिन अच्छा खासा पतला बन जाता है। इसको हम ऊपर तक ड्राई होने तक सिकने देंगे लो फ्लेम पे। देख रहे हैं कितनी अच्छी जाली आई है। इसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। बहुत ही जल्दी बन जाती है। और एक और तरीका मैं आपको बताती हूँ। तो दूसरा Appam हम इसी पे डाल देंगे। देख रहे हैं बिल्कुल इस तरीके से। आप चाहिए तो इसे फैला सकते हैं हल्के तवा को हल्के से इधर उधर करके, जैसा कि आप देख रहे हैं मैं कर रही हूँ, तो और पतले आपके Appam बनेंगे और अच्छी जाली निकलेगी। इसके बाद मैं इसे ढक्कन लगा के कुछ सेकंड और पकने देती हूँ। इससे क्या है कि ये थोड़ा जल्दी पक जाता है, ऊपर जल्दी से ड्राई हो जाता है और जल्दी पक जाता है। तो आप इसे ढक्कन लगा के भी बना सकते हैं। देख रहे हैं कितनी अच्छी जालियाँ इसकी भी आई है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है, बहुत अच्छा बनता है। तो इसी तरीके से हम सभी Appam को बना लेंगे। छोटा बड़ा आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो इसका एक Appam को मैंने एक प्लेट में ले लिया है, साथ में चटनी ले लिया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट है। देख रहे हैं कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट है, जालीदार बनता है, हेल्दी है, बिना तेल का बनने वाला नाश्ता है। इसके साथ चटनी भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, जिसको आप इडली या डोसा दोनों के साथ खा सकते हैं। इसी तरीके से बनाइए और इसे एंजॉय कीजिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे पिक ज़रूर भेजें कि कैसी बनी है। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ।